हेलो गाइस, मैं अर्चना आप सभी का मेरे channel beauty talks with Aaru में स्वागत करती हूँ और आशा करती हूँ कि आप सभी अपने घरों में सुरक्षित होंगे। जैसा कि मैंने लास्ट वीडियो में आपसे बोला था कि मैं नेक्स्ट वीडियो में मेरा फेस वॉश और टोनर के बारे में आपको रिव्यू दूंगी, मैं कौन सा प्रोडक्ट यूज़ करती हूँ अपने डे और नाइट रूटीन में कोई भी क्रीम अपने चेहरे पे लगाने से पहले। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आप कोई भी फेस पे क्रीम लगाते हैं, नाइट क्रीम हो या डे क्रीम हो, तो हमेशा आपको पहले अपने फेस को क्लिनजर करना चाहिए अच्छे फेस वॉश से और उसके बाद फिर टोनर लगाना चाहिए, उसके बाद ही कोई क्रीम आपको अपने चेहरे पे लगाना चाहिए। ये तीन स्टेप आप करके देखिए और उससे आपको आपके स्किन, skin texture पे इम्प्रूवमेंट नज़र आएगा और आपकी स्किन पे कोई भी फाइन लाइंस, रिंकल्स, कोई भी प्रॉब्लम है, क्योंकि जब भी आप फेस वॉश करते हो या फेस वॉश यूज़ करते हो तो वो क्या करता है, डीपली आपके स्किन से एक्सेस ऑयल निकालता है, डर्ट को रिमूव करता है और इससे, इससे आपके skin texture improve होता है। तो आज का जो मैं फेस वॉश यूज़ करती हूँ, मैं जो फेस वॉश यूज़ कर रही हूँ, मैं वो कर रही हूँ Re'equil का AHA Fruit Face Wash. Re'equil के प्रोडक्ट्स बहुत अच्छे हैं और सबसे अच्छी बात है कि ये सारे प्रोडक्ट डर्मेटोलॉजी टेस्टेड हैं और किसी भी प्रोडक्ट में आपको मतलब जो भी प्रोडक्ट हैं सारे सारे sulphate free हैं, सिलिकॉन फ्री हैं, मिनरल ऑयल्स फ्री हैं और आपका, आपका पैराबेन फ्री है। ये सारे प्रोडक्ट आपके ऑल skin type products हैं। ये मेरे स्किन पे बहुत अच्छे से काम किया, मैं इसको यूज़ कर रही हूँ और देखिए मैंने इसको फिनिश भी कर लिया है। बीच में आपको दिख रहा हो यहाँ तक मैंने इसको फिनिश भी कर दिया और इसे यूज़ करते हुए मुझे एक डेढ़ महीने हो चुके हैं। जब से मैंने वो अपने लास्ट वाली क्रीम यूज़ करी थी उसके पहले से मैं इसको यूज़ कर रही हूँ, इस फेस वॉश को डेली रूटीन में। इसने जो इसमें ये जो इसकी क्वालिटी है, ये इसमें इसके अंदर ये क्वालिटी बहुत अच्छी है कि ये आपके skin texture को इम्प्रूव करता है, फाइन लाइंस और रिंकल्स को रिड्यूस करता है, स्किन को हाइड्रेट रखता है और मॉइस्चर रखता है काफ़ी समय तक। ईज़िली मैं इसे मॉर्निंग में एक बार फेस वॉश करती हूँ, जो मेरा डेली का फेस वॉश टोनर और उसका काम है वो करने के बाद में मैं सीधे फिर नाइट में फेस वॉश करती हूँ अपना इससे। तब तक ये स्किन को प्रॉपर मॉइस्चर रखता है और हाइड्रेशन प्रोवाइड कराता है। और इसमें जो इस, इस ये क्या करता है फेस वॉश, ये इस स्किन से आपके डर्ट को रिमूव करता है और एक्सेस ऑयल को निकालता है। ये काम मेन सारे क्लेंजर का ही होता है कि वो आपके स्किन से एक्सेस ऑयल और डर्ट को रिमूव करते हैं। उसके बाद में इस फेस वॉश के अंदर एक चीज़ और बहुत अच्छी है कि ये आपके स्किन ब्राइटनिंग फॉर्मूले के साथ अवेलेबल होता है, सोप फ्री और sulphate free. और इसमें ये आपके पी स्किन के पीएच बैलेंस को मेंटेन रखता है एंटी पिगमेंटेशन प्रॉपर्टीज़ के साथ में। और इसमें जो आपका AHA है, अल्फा हाइड्रोक्सी एसिड, ये क्या करता है, ये आपके अपर लेयर पे, स्किन की अपर लेयर पे माइल्ड exfoliate करता है की तरह वर्क करता है। माइल्ड exfoliate करने के बाद में ये आपके स्किन को नरिश और मॉइस्चर रखता है और स्किन को रेडिएंट लुक प्रोवाइड कराता है। मैं इसे यूज़ कर रही हूँ तो मैं आपको honest review ही दूँगी और इसे यूज़ करने के बाद में मेरे स्किन पे, मेरे skin texture पे मुझे काफ़ी फ़र्क नज़र नज़र आया। और इसे मैंने Nykaa से परचेज़ किया था। Nykaa से ये मुझे 450 में मिला था और सबसे अच्छी बात है कि ये 200 ml में आता है। 200 ml के साथ आपको मिलता है। और इसका क्या कहते हैं, इसका जो ये है कि ये प्रमोट्स करता है इवन skin tone को। ये अगर आपको दिख रहा हो तो ये नहीं दिख रहा होगा क्योंकि उल्टा उसका वो आ रहा है, लेकिन हाँ मैं आपको इसका लिंक जो है Nykaa का वो मैं आपके नीचे अपने वीडियो में आपको प्रोवाइड करा दूँगी। तो अगर आप एक बार इसको यूज़ करके देखिए और यूज़ करने के बाद में अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ आप मुझे नीचे कमेंट पे बताइएगा कि आपको इसे यूज़ करने के बाद स्किन पे कैसा, स्किन पे क्या फील हुआ और मैं आपको इसे कैसे यूज़ यूज़ करना है ये भी बताऊंगी। अभी इसको वेट गीले फेस पर, थोड़ा सा गीला फेस हो बस उस पर आपको बटन साइज़ में इसको लेना है हाथ में और फेस पर कर, फेस पर सिर्फ थोड़े टाइम थोड़े टाइम के लिए मसाज करना है। मसाज करने के बाद आपको इसको पानी से धो देना है। पानी से धोने के बाद आराम से आप इसको वेट ड्राई करेंगे और फिर इसके बाद में आप उसके बाद टोनर लगाएंगे। तो वो कौन सा टोनर मैं इसके बाद यूज़ करती हूँ वो भी मैं आपको अभी बताऊंगी कि मैं कौन सा टोनर यूज़ कर रही हूँ इस वीडियो के बाद में। नेक्स्ट मेरे नेक्स्ट वीडियो में टोनर भी, टोनर के बारे में मैं अपडेट करूँगी आपको। तो अगर हाँ, अगर आपको ये थोड़ा सा भी अगर इस प्रोडक्ट से इरिटेशन या रेडनेस आ रही है, अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपकी स्किन पे रेडनेस और इरिटेशन आ रही है तो प्लीज़ आप इसको वहीं बंद कर दें। वैसे ये प्रॉब्लम आती नहीं है, लेकिन फिर भी स्किन टू ये skin to skin depend करता है। लेकिन अभी तक मैंने जितने भी लोगों को सजेस्ट किया है उनको ये प्रॉब्लम नहीं आई है। और अगर आपको ऐसा लगता है तो स्किन रेडनेस से कुछ होती है तो आप उसे यूज़ ना करें। और मैं इसे यूज़ कर रही हूँ और अभी मैं मॉर्निंग में डेली इसको यूज़ करती हूँ, मेरे स्किन पे मुझे बहुत फ़र्क समझ में आता है। तो प्लीज़ गो फॉर it. और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए और तो प्लीज़ इसे लाइक करिए, शेयर करिए और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। और मेरे आ, मेरे चैनल को आगे तक प्लीज़ आप लोग अपना सपोर्ट दीजिए और साथ दीजिए मेरे चैनल को आगे ले जाने के लिए। Thank you. और प्लीज़ अपडेट रिव्यूज़ आपको कैसा लगा आज का वीडियो।